वीना जी हमारे साथ है मैं important सवाल भी आप शे करूँगा वीना मैं सबसे पहले आपका स्वागत है नमिश्क्राइब थैंक्यू सुमाइब वीना जी लगातार आप इस कोशिश में हैं कि हमारे वो students जो Australia जाना चाहते हैं उनके लिए एक Indian pathway की option है मतलब कि वो छे मीने से लेकर एक साल इंडिया में पढ़ेंगे उसी university में जिसमें उन्होंने Australia जाना है इंडिया से पढ़ना शुरू करनेगी और इस program को काफी अच्छा response मिल रहा है एक तो मैं चाहूंगा कि जैसे आपने बताया था कि इसकी deadline ग्यारा मार्च तक है सो 11 मार्च तक ही admission हो सकती है उन बच्चों की जो बच्चे Australia में admission लेके छे मीने एक साल या आठ मीने इंडिया में पढ़ेंगे और इसी वीजा लगेगा और अगर उनका वीजा नहीं होता तो 100% fees का refund है सो मुझे ये आपका program लगता है और मुझे लगता है कि students को भी जादा से जादा इस बारे में जानकारी देने की जुरूरत है तो मैं सबसे पहले चाहूंगा एक पर थोड़ा सा बरीफ करें क्योंकि दिन बहुत कम रह गए हैं जैसे आपने बताया कि 11 मार्च ही deadline है उसके ब पांच मार्च सोचके चलते हैं क्योंकि 11 मार्च को अगर करते हैं तो फिर वो इंटेक निकल जाएगा क्योंकि बच्चे को डेक्यमेंटेशन देनी पड़ती है हमें और फिर रजिस्ट्रेशन होता है तो इसका प्रोसेस है वन वीक का तो हम चार या पांच या मैक्सिमुम छे तारिक तक इन बच्चों के अड्मिशन ले सकते हैं अब इसमें क्या है मानलो बच्चा अगर आर्ट्स का है सबसे ज़्यादा हमें क्यों दिक्कत आ रही है क्यों पाथवे प्रग्राम से जाना चाहिए तो हम इस चीज को समझ लें बच्चे ने मानलो भी IELTS नहीं किय या उसका कम स्कोर IELTS या PTA में या TOEFL डूलिंगो जो भी उसने किया है डूलिंगो तो नहीं चलता है TOEFL, IELTS और PTA चलते हैं और किसी वज़े से उसके पेरेंट्स के ITR सबसे ज़्यादा प्रब्लम क्या रही है कुछ युनिवस्टियां ITR की वज़े से income tax return की वज़े से GT reject कर रही है कि कम income है और financials का source नहीं है यह तीन चार चीज़ें हो रही है यह बच्चा आर्ड्स का है इन सबका solution एक ही है pathway program pathway program में हमें 60% चाहिए that's the only condition और बच्चा 23 pass out और 22 भी नहीं लेंगे जी अब 23 pass out बच्चे कि अगर इन में से जो मैंने बताई कोई भी कमी रह गई तो वो pathway program ले ले जिससे उसका gap नहीं पड़ेगा क्योंकि 23 pass out बच्चों का जुलाई जो last है उसके बाद कोई भी Australian University अब इन में से कोई भी कमी आ गई तो जुलाई इंटेक में नहीं अगर हो पा रहा तो अगर वो pathway ले लेता है तो एक तो वो अपना पैसा बचा रहा है अस्ट्रेलिया की जो फीस है मालीजे वहाँ पे फीस इसकी जो एक समिस्टर या दो समिस्टरिया करने है डिपेंड अंद यूनिवर्स्टी तो वहाँ से अल्मोस्ट ये हाफ फीस पच्चायां देगा और वहाँ जाने के बाद भी जो pathway का student है क्योंकि ये Australia, UK, US तीनों के लिए चलते हैं तो जो pathway का student है वहाँ जाने के बाद भी फीस कम ही देता है, पूरी फीस नहीं है तो सबसे बड़ा benefit यह है, second वह gap नहीं पढ़ रहा है, third वह अपने घर में रहके अभी online कर रहा है, तो वह अपने living expenses भी बचा रहा है, Australia में अगर बच्चा graduation के लिए जाता है, three years करता है, तो two years का post study work permit मिलत ही होता है, तो यहाँ पढ़के second year में जा रहा है, तो वो भी उसकी requirement पूर रही होगी, living expenses भी बचा लिए, fees भी आ दे दे, तो सारे students को में बता भी दूजी एक बार, कि इसी program में जो नीचे address लिखा हुआ है, head office है, SCO 437 and 38, second floor, sector 35C, so इसमे address भी mention है, आप इसमे telephone number address, बकाईदा mention है, जी मैं, वो हम बता रहे थे कि इतने benefit हैं अगर आपके pathway program के, तो मैं तो सोच थी हूँ कि इसम जो visa की थोड़ा dicey situation चल रही है, कि 6-8 महीने में वो भी सब clear हो जाएगा, बच्चे का पैसा भी बच जाएगा, GTK documents भी तैयार हो जाएगे, क्योंकि 31st March के बाद, according to government of India, जो tax relaxation थोड़ tax free कर दी है, तो जो 31st March के बाद की जो tax return भरी जाएगे, अब parents की दोनों के मिला के 14 लाग तो tax free income हो गए, जो के higher side पे कुछ university है, 16 लाग मांग रही है, अब मालो grandfather, या grandmother है, या नाना नानी है, वो भी direct sponsors में आते हैं, या कोई भाई बैन है, तो 4-5 लाग की वो भी अपने tax return भर सकते हैं, तो मतलब यह मिला के बच्चे का case बहुत strong होता है, तो pathway program से अगर student जा रहा है, तो उसके सारे documents आप देखे कितने strong तयार होगे, एक semester उसने या one year का यहां complete कर लिया, तो उससे saving भी हो गई, आने वाली visa situation के लिए भी वो तयार हो गया, और visa नहीं लगता, तो fees refund है, तो इसलिए उसमें भी कोई tension नहीं है, कि किसी किसम का कोई नुकसान है ही ही नहीं इसमें, अब जैसे यह बच्ची कहा रही थी कि offer letter के 44,000, और पता नहीं cash letter जो कि ESL program है, जिसमें कि हम लोग 150 pound pay करके cash letter मंगवाते हैं, तो वो भी बहुत जादा, तो I don't know कहां किया, इ ही हम काम करते हैं, हर student के साथ justification हो, मैं हम इस तरह की reports हैं कि जुलाई इंते एक में Australia से अच्छा visa मिलेंगे, अब या आप तो 26-23 साल से Australia कर रहे हैं, आपका estimate क्या है, देखिए जी अभी high commission का बहुत pressure, high commission पर बहुत pressure पढ़ा हुआ है, जो हमारी Australian association की body या उनकी तरफ से भी ministers को काफी mails, letters आ रहे हैं, और universities का भी काफी pressure है, इस वज़े से आप देखो इस समय वीजा रुके हुए हैं, और universities ने COS किंसल कर दी हैं, अब नई COS के लिए deferment के लिए नई offer letter आ रहे हैं, नई offer letter के साथ acceptance, तुभारा से financial documents चेक होएंगे बच्चों के, तो मतलब बच्चे जो इतना time waste हो रहा है, तो university का बहुत, आप देखो कितने million dollars के उनके income है student industry से, जिस industry को खराब नहीं करना चाते, बच्चे में कोई ऐसा डर नहीं पैदा करना चाते, तो university का भी pressure है हाई commission पे, तो अभी रुका हुए system थोड़ा सा, तो natural है कि जैसे ही थोड़ा ठीक ठाक तो अब वीजा आने की हमें उमीद है जुलाई में, इस चीज़ में